सबसे पौश्टिक दूद के साथ कीमती धातू भी देती है गाए वैसे तो हिंदुस्तान में गाए को मा का दर्जा दिया गया है और उसके उसी तरह से ट्रिट किया जाता है जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में गाए से प्राप्थ हर चीज को बहुत ही पात माना जाता है भारत के विभिन प्राचीन ग्रंतों के मताबिक गय का दूद सबसे उतम गुणवत्ता का होता है इसके साथ ही अन्य अमूल्य वस्तुएं भी प्राप्थ होती है लेकिन आपको इस बात का यकिन भी नहीं होगा कि इससे एक ऐसी चीज प्राप्त होती है जो बहुत ही किमती होती है हाल ही गोमूत्र पर किये गे एक शोध से ग्यात हुआ है कि इसमें कीमती धातू सोने का अंशपाया जाता है आपको जानकारी देदे की ये शोध गुजरात के जूना गड़री रिकल्चर यूनिवर्सिटी जेयों में कारिरत एक प्रोफेसर डॉक्टर भी ए गोलकिया ने किया है इन्होंने इसके बारे में बताया कि उन्हें गोमूत्र में सोना मिला है जानकारी देदे डॉक्टर गोलकिया यूनिवर्सिटी के बायो टेक्नॉलजी विभाग के मुख्या है इनके द्वारा गेशोध में गिर नसलकी 400 से भी अधिक गायों के मूत्र की लगातार जाज की है तो एक लीटर गोमूत्र से टीन एमजी से दसमजी तक सोना निकाला पाया गया है इन्होंने बताया कि ये कीमती धातुलवन के रूप में पाई गई है जो कि पानी में घुलनशील होती है बता दे कि डॉक्टर गोल किया के नेतृत में तीन सदस्य टीम ने क्रोमैटोग्राफी मासित टो में ट्री विधी का प्रयोग करके गोमूत्र का गहन परिक्षन किया और सधातु को खोज निकाला है वेग्यानिकों ने कहा है कि इस शोध में गिर नसलकी चार सौगायों के मूत्र का परीक्षन किया और उसमें सोने को खोज की गई जो की पुराने ग्रंत में लिखी गई बाते सच साबित करती है